दोस्तों, मैं कृति आज आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ dahi vada recipe. इसे बनाना बेहद आसान है। दही बड़ा बनाने के लिए मैंने यहाँ अढ़ाई सौ ग्राम उड़द के दाल को 10 से 12 घंटे तक पानी में भिगो के रख लिया है। अब मैं इसे छान के मिक्सर ग्राइंडर में पीस लूँगी। पीसने के, पीसने में इसमें पानी का ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना है। एक या दो चम्मच पानी डाल डाल के इसे पीसना है। इसके पेस्ट को ज़्यादा पतला नहीं करेंगे। अब मैं इसमें नमक ऐड करूँगी और फिर हरी मिर्च ऐड करूँगी। फिर मैं इसे पाँच मिनट तक फेंट लूँगी। फेंटने से ये बड़ा जो है वो हल्का बनता है, वो सॉफ्ट हो जाता है। अब एक बाउल में पानी लेते हैं। पानी नॉर्मल ही रहना चाहिए और मैं बगल में रख लूँगी क्योंकि मुझे इसमें बड़ा डालना है। ये देखिए, मैंने कढ़ाई में तेल गरम किया है। अब मैं इसमें तेल जब गरम हो जाए तो इसमें बड़ा डालेंगे। इस बड़े के शेप को मैंने हथेली पे पानी की सहायता से, पानी थोड़ा सा हथेली पे लगा के फिर मैं बड़े का शेप बना के इस कढ़ाई में बड़े को डालूँगी। ये देखिए, इस तरह मैं बड़े को डालूँगी क्योंकि बड़ा का शेप ऐसा ही होता है, देखने में भी ज़्यादा अच्छा लगता है। आप चाहे तो बड़ी टाइप भी बड़ा बना सकते हैं, लेकिन वो पकौड़ी बड़ी टाइप जो बनाइएगा उससे ज़्यादा सुंदर देखने में ये बड़ा दिखता है। और सारी बैटर को मैं इसी तरह इसमें डाल दूँगी। ये देखिए, बड़ा बन के तैयार हो चुका है। इसे दो से तीन मिनट तक हम मीडियम फ्लेम पे पका लेते हैं। फिर इसे हम एक बर्तन में निकाल लेंगे और वो जो पानी रखे थे उसमें इसे डुबा देंगे। सारे बड़े को उसमें डुबा देने के बाद दो से तीन मिनट तक छोड़ देते हैं। फिर हाथ की सहायता से सारे बड़े को दबा के एक साइड एक प्लेट में रख देंगे। ये देखिए, सारे बड़े हो चुके हैं, पक चुके हैं। अब इसे हम पानी में सारे बड़े को डाल देंगे और फिर कढ़ाई में जो तेल है उसमें फिर हम नेक्स्ट बड़ा बनाएंगे। ये देखिए, दही को मैंने फेंट लिया है। आप चाहे तो पतला करने के लिए इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं। और बड़ा को मैंने जो पानी में रखा था उसे अब निकाल लेते हैं। ये सॉफ्ट हो चुका है। सारे बड़े को इसी तरह दबा दबा के निकाल लेंगे। इससे सारा पानी निकल जाएगा और बड़ा हमारा सॉफ्ट हो जाएगा। बड़ा सॉफ्ट करने का ये बेहद ही आसान तरीका है। अब सारे बड़े को इस दही में डाल देंगे। दही में डाल देने के बाद हमारा दही बड़ा लगभग रेडी है। इसे एक से दो घंटा तक ऐसे ही छोड़ देते हैं। छोड़ देने से सारा बड़ा जो है वो दही को एब्जॉर्ब कर लेगा और बड़ा जो है वो बहुत टेस्टी बन जाएगा। चलिए इसकी प्लेटिंग करते हैं। इसकी प्लेटिंग हम चाट मसाला और टमाटो केचप के साथ करेंगे। आप चाहे तो इसे इमली की चटनी, धनिया की चटनी किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगता है दही बड़ा। होली का टाइम आ रहा है, आप लोग भी चाहिए तो इस रेसिपी को ट्राई कीजिए। बनाने में बेहद आसान, खाने में बहुत ही टेस्टी है, देखने में बहुत ही सुंदर दिखता है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो दोस्तों तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। बेल आइकन दबाइएगा तो सबसे पहले नोटिफिकेशन पाइएगा। ये देखिए दोस्तों, हमारा बड़ा रेडी है। चलिए इसे टेस्ट करते हैं। मेरी वीडियो को देखने के लिए थैंक यू दोस्तों।